हलो एन वलकम टू विक्नोटेक मैं हूँ विक्रम और इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने वच्छाप को एक्सेस कर सकते हैं अपने पीसी या लापटॉप के वेब ब्राउजर से देखिये वच्छाप को आपको अपने लापटॉप के डेस्टॉप में य करना चाहते हैं आपको अगर कुछ इंपॉर्टन मेसेज़े आते हैं वच्छाप पर तो आपको उनका इंस्टेंटली रिप्लाई करना चाहते हैं तो उस परपस के लिए वच्छाप को अपने लापटॉप या पीसी के वेब ब्राउजर से भी आक्सेस कर सकते हैं तो आई है और यहां पर आप देख रहे हैं द दॉट है यहां थी टॉट पर हर रहे हैं और थी दोट करके आपको आपको जाना है और यहां आपको दिखा देगा कीए ओप्षुन use WhatsApp on other devices और link device का option आ जाएगा तो हम इसको link device के option पे click कर देंगे यहाँ पर phone को unlock करने को गएगा है और अब आपको बाकी का process जो है हम आपको अपने laptop पे करके दिखाते हैं देखे second step के लिए जाना है आपको अपने PC या laptop के web browser पे जो की Chrome या edge या और जो भी आप browser यूज़ करते हैं simply आपको उसको open करना है और आपके browser के address बार में आपको type करना है web.whatsapp.com और यह आपका जो है WhatsApp का एक page खुल जाएगा जिसमें आपको clearly instructions बिनेगे to use WhatsApp on your computer आपको करना क्या है अब आपको अपना phone जिसमें हमने link devices का option open किया था आपको अपना phone लाना है और simply आपको यह scan QR code के option पे so for example आप एक पर देख सकते हैं अभी phone पे आपका option आ रहा है scan QR code to use WhatsApp on the web go to web.whatsapp on your computer जो कि हमने खोल लिया है simply इस option पे हम ok tap करेंगे तो एक scanner खुल जाएगा जैसे ही हम इस phone से laptop के browser में दिखाए हुए code को scan करते हैं आप देख सकते हैं कि हमारा WhatsApp जो है यहाँ पे हमारे browser window में open हो गया है यहाँ से हम WhatsApp को properly use कर सकते हैं जैसे हम अपना completely phone में use करते हैं for example नए messages करना कुछ messages का reply करना और सारी वो functionality जो कि आप phone में use करते हैं आप अपने simply web browser में use कर सकते हैं इसके लिए आपको कोई separate installation की भी ज़रूरत नहीं है आप simply जो है अपने किसी भी web browser के थरूँ यह access कर सकते हैं और यहां पर जास आप देख रहे हैं एक option आ रहा है get notified of new messages so आप desktop notifications भी on कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं कि आपको जैसे WhatsApp पे नएा message है तो desktop की notifications पॉप अप करें तो आप वो option भी कर सकते हैं laptop में WhatsApp sign in करने के बाद आप देख सकते हैं आपके phone में यहां पर device status में Google Chrome Windows और status active दिखा रहा है इसका मतलब हमारा WhatsApp अकाउंट अब इस phone के अलावा हमारे web browser जो की Google Chrome इस टाइम हम यूज कर रहे हैं उसमें भी यूज कर रहे हैं तो यह आपको दिखाएगा आप जो WhatsApp है उसको आप अपने Google Chrome पे या web browser पे यूज कर रहे हैं देखिए एक helpful option में आपको यहां पे और बता दूँ तो जब आपका WhatsApp है आपके laptop पे जब signed in होता है तो आप देख सकते हैं आपके mobile पे यहां पर ऐसे device status में जो है शो कर रहा है कि आपका WhatsApp जो है अभी web browser Google Chrome Windows पे sign in है अगर आप चाहते हैं अपने जो web browser पे आपका WhatsApp का session active है उसे phone से log out करना चाहते हैं for some reason अगर आपके पास laptop का access नहीं है या for example आपके अपने किसी friend या relative के laptop से WhatsApp access कर रहे थे बट वहां से log out करना भूल गए थे तो tension की कोई बात नहीं है अपने simply phones को use करके आप अपने जो WhatsApp पे अपका instance है उसे log out कर सकते हैं उसके लह में करना क्या है यहाँ पर एक बार टाप करना है session के उपर और यहाँ पर आपको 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 दो option देगा log out या close तो simply हमें यहाँ पर log out पर click कर देना है तो आप देखेंगे यहाँ पर हमें logging out दिखा रहा है और साथ में जैसे ही हम साथ में अपने laptop पर देखते हैं तो यहाँ पर हमारा WhatsApp का जो active session था वो log out हो गया है तो यह था हमारा complete process WhatsApp को access करने का किसी भी laptop या PC के web browser पर अगर इस वीडियो से related आपके कुछ questions है तो प्लीज हमें comment section में बताएं I hope आपको यह video helpful लगा प्लीज इस वीडियो को like करें और ऐसे और वीडियो से देखने के लिए हमारे चानल को subscribe करें आप से फिर मिलेंगे next वीडियो में Thank you for watching